आपका fearless study mantra YouTube channel पे। साथ ही यूपी ट्रिपल एस सी lekhpal भर्ती परीक्षा से संबंधित जो के कोर्ट केस 1 फरवरी को सुनवाई होनी थी, अब वो कोर्ट केस शिफ्ट होकर 2 फरवरी को हो गया है। ठीक है, जो आज सुनवाई होनी थी वो आज न सुनवाई होकर कल सुनवाई होगी। अब देखो साथियों, ऐसा कैसे हो गया, बिना कोर्ट की सुनवाई के वो केस शिफ्ट हो गया। देखो बहुत सारे केस होते हैं और जब केस लिस्टेड होता है, ये केस पहले लिस्टेड नहीं था, जब केस लिस्टेड हुआ तो देखा गया ये बहुत ज़्यादा पीछे चला गया केस, इसके चक्कर में दूसरे दिन शिफ्ट कर दिया जाता है। बात समझ में आई आपको? जैसे बहुत सारे केस होते हैं, जब केस लिस्टेड नहीं होता तारीख दे दी जाती है, लिस्टेड जब होता है तब डिसाइड होता है फैक्टर कि कब आएगा केस। ठीक है, तो केस का नंबर अब 1 फरवरी को आज को ना होकर कल को इस केस की सुनवाई होगी। ठीक है साथियों, तो अभी मैं कोर्ट केस का पूरा ब्यौरा भी आपको दिखा दूंगा। तो ये तुम्हारा जो केस लगा हुआ है सीरियल नंबर 458 पे लगा हुआ है, तो और को, कौन से कोर्ट में लगा हुआ है वो भी बता दूंगा, सारी चीज़ सारी चीज़ें मैं आपको दिखा दूंगा इसमें। ठीक है साथियों, पहले सबसे पहले दिखाई देता हूँ उसको। ठीक है, आओ दिखाता हूँ मैं आपको। देखो साथियों, यही वाला जो कोर्ट केस था हमारा 1 तारीख को जो लिस्टेड था, अब जो ये कोर्ट केस लिस्टेड हो गया है तुम्हारा, वो हो गया है तुम्हारा 2 तारीख का, 2 फरवरी का। अब स्पष्ट तौर से देख रहे होगे, अब ये देखो ये वाला कोर्ट केस का दिखा रहा है 2 फरवरी का, लेकिन सीरियल नंबर ये 158 दिखा रहा है ना साथियों। अब ये सीरियल नंबर बदल के हो गया 458। ठीक है साथियों, तो ये जो कोर्ट केस की तारीख हो गई है, अब, अब कल 2 तारीख फरवरी को ये कोर्ट केस आपका सुना जाएगा और 1 फरवरी की जो कोर्ट केस था वो ख़त्म हो गया है। अब कल सुनवाई होगी इसकी। कौन से कोर्ट में होगी, तो कोर्ट नंबर 4, और ये आईडी वगैरह दे रखी है, मैंने बताया एक सौ अट्ठावन की चार सौ अट्ठावन है ये। ठीक है साथियों, तो ये नया डाटा जो था उसके हिसाब से 458 है। अब आपको मालूम है ये कौन सी ब्रांच में चल रहा है कि कोर्ट केस, लखनऊ ब्रांच में। जो लखनऊ ब्रांच में चल रहा है उसमें 7663 है, और एक में बताया था मैंने 7913 है, और एक मैंने आपको बताया था 99। तो ये तीन जो कोर्ट केस हैं उनको मर्ज करके एक कर दिया गया है, तो उसकी सुनवाई कल होनी है। ठीक है साथियों, तो ये हो गया। अब आगे चलते हैं, अपनी आगे चर्चा करते हैं। ठीक है साथियों, तो मैंने दिखा दिया आपको कि जो 1 फरवरी को सुनवाई होनी थी अब 2 फरवरी को होगी। अब देखो साथियों, सबसे बड़ा दिक्कत ये आती है साथियों के मन में कि ये बार बार तारीखें बढ़ती जाती हैं, अपने आप भी बढ़ जाती है। तो वो तो मैंने बता दिया अपने आप कैसे बढ़ती है, जब लिस्टेड नहीं होता, जब लिस्टेड होता है तब उसकी डिसाइडिंग फैक्टर होता है। अब जब देखो 2 फरवरी को कल भी सुनवाई हो पाएगी या नहीं हो पाएगी ये तो वक्त बताएगा। ठीक है साथियों, इस पर कुछ कहना जल्दबाजी होगा, क्योंकि सुनवाई में क्या होता है, बहुत सारे फैक्टर डिसाइडिंग होते हैं, तो ये जो कल ही मालूम पड़ पाएगा क्या होना है इस पर। ठीक है साथियों, और मैंने बार बार कहता हूँ मैं, कम से कम 2 प्रश्नों पर आपको फुल मार्क्स मिलने ही मिलने हैं। इसमें से देखो जो ये लखनऊ ब्रांच वाली जो कोर्ट है, जो कोर्ट केस है उसका lekhpal का, उसी में सबसे ज़्यादा संभावना है। ठीक है, अब ऐसा नहीं इलाहाबाद वाले में नहीं है, इलाहाबाद वाले में भी जो वो था प्रश्न वो कॉमन प्रश्न है, दोनों ही मिलके हैं। तो एक तो प्रश्न आपको उजला वाला जो आपको सभी को मालूम है, लगभग इस पर पूरी सहमति है, कोर्ट भी जानता है कि ये कोर्ट कोर्ट नहीं सॉरी आयोग ये जानता है जब काउंटर एफिडेविट लगाया गया होगा, अपनी तरफ से सफाई देता ही है क्योंकि आंसर की में उसने दिया है इस चक्कर में, ठीक है। और जब रिजॉइंडर एफिडेविट लगाया जाता है पिटिशनर की तरफ से, तब उसमें सारे साक्ष्य दिए गए हैं। तो एक तो तुम्हारा प्रश्न हो गया तुम्हारा उज्ज्वला वाला, एक हो गया पूरा वाला, एक हो गया एन एच टू और एक हो गया कारक जो हिंदी वाला है। इन्हीं चारों प्रश्नों में से कम से कम आपको दो प्रश्नों पे उत्तर जरूर बदलाव देखने को मिलेगा और ये डिसाइडिंग फैक्टर हो सकता है बहुत बड़ा, क्योंकि ठीक है साथी, अगर दो प्रश्न या एक, एक या दो प्रश्न पे फुल मार्क्स मिला तो ये बहुत बड़ा चेंज आए देखने को मिलेगा। अब देखो, जिसके प्रश्न गलत हैं उसको ज़्यादा बेनिफिट मिलेगा इसमें, जिसके प्रश्न सही हैं उसको बेनिफिट तो मिलने का ही नहीं है, ठीक है। जिसके प्रश्न, जैसे मान लो कि एक प्रश्न बदला या दो प्रश्न बदले, जिसके प्रश्न दोनों ही गलत हैं और दोनों गलत होंगे तो दो, दो नंबर तो वो मिलेंगे और पॉइंट पच्चीस मतलब आधा नंबर और मिलेगा, ढाई नंबर मिल जाएंगे, तो उसके लिए तो बहुत बड़ा बेनिफिट हो जाएगा, ठीक है साथियों। तो ये आपको कोर्ट केस के बारे में मालूम पड़ गई होगी। तो अब आज की सुनवाई नहीं होगी, अब सुनवाई होगी तुम्हारी दो तारीख को, दो फरवरी को। और एक की जो इलाहाबाद में लगा हुआ है उसमें कोर्ट केस, उसकी सुनवाई छः तारीख फरवरी को होनी है। अब साथियों, सबसे बड़ी सवाल यह है कि हम, हमारी जो सुनवाई है वो हो ही जाए और आगे इसकी प्रोसेस चले। दूसरा, इसके लिए एक और चीज़ निकल के आई है कि तेरह फरवरी को धरना प्रदर्शन किया जा रहा है पिकअप भवन पे, पिकअप भवन लखनऊ में। तो उसके बारे में एक मैं इन्फॉर्मेशन दूंगा, अभी इस वीडियो में नहीं बताऊंगा क्योंकि वीडियो बहुत लंबा हो जाएगा, ठीक है साथियों। तो यही थी सारी कहानी, तो आपको समझ में आ गई होगी और मैंने सारा का सारा एक्सप्लेन कर दिया। और कोर्ट नंबर चार में सुनवाई होगी, चार सौ अट्ठावन नंबर पे को जो कोर्ट केस है वो लिस्टेड है, ठीक है साथियों, धन्यवाद।